प्रिक्षाओं की त्यारी आप बहुती अच्छे त्रीके से कर रहे होंगे और करना भी जरूरी है क्योंकि जिस चीज का हमें इंतजारता सात्यों हरियाना पुलिस भरती 2021 का जो पीछे एक्जाम रद हुआ है अब उसकी जो नई डेट है फाइनल डेट सात्यों आ चुकी है इसका एक्जाम कब होगा और इसके एडमिट कार कब से आएंगी ये सबी चीजे सात्यों HSC की ओफिशिल साइट पे डाल दी गई है ठीक है इस वीडियो में हम आपसे यही डिसकस करेंगे हरियाना पुलिस की जो एक्जाम डेट आई है कब कब का आपका एक्जाम रहेगा और इसके एडमिट कार कब से निकलने सुरू हो जाएंगे ठीक है तो HSC का जो ओफिशिल नोटीस है उसके साथ हम आपको यह आपे बताने की कोसिस करते है ठीक है तो प्यार 29, 30 और 31 तरीका रहेगा ठीक है मोर्निंग और इवनिंग सिप्ट में आप इसको यहां पर चेक आउट कर सकते हैं मेल कॉंस्टेबल जर्नल डूटी सबसे पहले 29 अक्टूबर को यानि फ्राइडे के दिन आपका एक्जाम है मोर्निंग में भी और इवनिंग में भी ठीक है मोर्निंग में आपका जो टाइमिंग है वो साड़े दस से और इवनिंग में तीन से साड़े चार रहेगा ठीक है इसके बाद सेकेंड पेपर आपका 30 अक्टूबर का मोर्निंग और इवनिंग में रहेगा ठीक है टाइमिंग आपकी सेम रहेगी साड़े दस से बारा आपक male constable की जो exam की date ये आपके आ चुकी है 29, 30 और 31 October की ठीक है और आपके जो admit card ये कब से निकलने शुरू हो जाएंगे आपके 21 October से ठीक है जो admit card प्यारी साथ हूँ ये कब से निकलने शुरू हो जाएंगे आपके 21 October से ठीक है तो प्यारी साथ हूँ ये एक महतवफून आप विजिट कर सकते हैं रिजिनिंग से रिलेटिड सभी परकार का डाटा हमने डाल रखा है और कंटिनू इस एक मेने के दोरान रिजिनिंग से रिलेटिड सभी परकार के टोपिक हम आपको अच्छ से कवर करवाएंगे ठीक है रिजिनिंग से रिलेटिड आपका एक भी परसन नहीं कटने वाला चाहे आप किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं ठीक है तो आप चैनल पर भी विजिट करके चेक आउट कर सकते हैं हमारा कहने का आप से सिंपल सा तात्परी है आप जहां से भी पड़े अच्छे से पड़े टाइम आपके पास बहुत ही कम बचा हुआ ह तो इस पोस्ट को आप अच्छे से प्राप्त कर सकते हैं ठीक है तो आगामी प्रिक्षाओं के लिए आप सभी को डेर सारी सुब कामनाई इसके लिए आप सभी को बैस्ट ओफ लग करे वीडियो पसंद आयों तो अपने सात्यों तक इसे जरूर से रिर कीजिएगा किसी ट अगर आप वीडियो बनवाना चाहते हैं तो कमेंट बोक्स में आप आमें जरूर बता सकते हैं ठीक है इसके बाद नेक्स्ट वीडियो मिलते तब तक के लिए सभी का धन्यवाद